जै भारत माता की जै भारतिय जनतापार्टी जिल्दापार्थ मंचसील भारतिय जनतापार्टी के संगठन महमंत्री आदन्य अशो कोलजी स्रीमान कविंद्र गुपता जी पूर्व उपमुख्यमंत्री हमारे जिलाध्यक्ष श्रीमान विने जी भारतिये जनता पार्टी के इंड्रेस्ट्रीज और ट्रेडर सेल का काम देखने वाले श्रीमान शाम लंगर साहब और जिनुने आज भारतिये जनता पार्टी का दामन ठामा है श्रीमान नीरज अनंद जी इनी के साथ साथ मेरे समकाक्ष मेरे दोस्त चैंबर के पूर्व अध्यक्ष श्रीमान राकेश जी विनोज जी कमल जी जी और मैं देख रहा हूँ यहां सामबे से हमारे अमरक शत्रिय के राजपूत सवा के वरिष्ट साथी से योगी आए हैं श्री राहुल सहाई जी जिनके स्वर्ग्य पिता जी के साथ हमें एक लंबा काम करने का अनुभव उस श्री आमरनात भूमी अंदोलन के साथ रहा है बहुत कर्मट वेक्ति थे श्रीमान राम सहाई साव और हमेशा देश के जम्मू के हितूं के लिए लड़ते थे एक बहुत संघर्शील योधा के नाम से जाने जाते थे श्री परवीन जी अगरवाल साथ देविंदर गुक्ता जी और रमन जी बाकी रामलाल जी जितने भी अन्य यहां साथ ही से योगी आए हैं आपका भारतिये जनता पार्टी के कार्याले में हार्दी कविनंदन है आज जिन्होंने भारतिये जनता पार्टी का दामन श्रीमा नीरज अनन जी के साथ ठामा है श्री परवीन गुक्ता साब श्री रमन कुप्ता जी श्री अभिनव आनन जी श्री मनोहर सिंग्ह जी रमेष कजुल्योसाब श्री राहुल मलोत्रा जी, श्री बफरशा साथ, श्री साहिल जैन जी, श्री अंकित मानवा जी, श्री बलविंदर सिंग साथ, और हमारी बेहने श्रीमती पूजा कपूर जी, डॉक्टर शारिका जी, श्रीमती सुवीदा जैन जी और स्रीमती मानविंदर कोर जी यहां श्री नीरज अनन जी के साथ बड़ी संख्या में आई हुए हमारे शेहर के प्रबुद्जल आप सबका भारतिय जनता पार्टी में हार्दिक स्वागत है हार्दिक अभिनंदन है साथियों श्रीमान नीरज अनन जी पिछले कई वर्शां से यहां वो अपने जो बिजनस कम्मुनिटी के एक जानम आने चहरे के नाते से उन्होंने काम किया और हमेशा जैसे जम्मू के हमारे ट्रेड़र्स हैं बिजनस कम्मुनिटी के लोग हैं उन्होंने हमेशां देश हित्का कारे किया और श्री निरज अनन्जी भी उन्हीं के पद्चिनूंपर चलते हुए देश और समाज के लिए हमेशां अग्रणी भूवी का सेवा कारियों में निभाते रहे हैं मुझे याद है जब करोना काल का मुश्किल वक्त आया और उस वक्त जब पूरी दुनिया अपने घरों के अंदर बंद हो गई लागडाउन हो गया जहां बार बार हमारे देश के येशिस्वी प्लार मंत्री मोधी साहब देश की जंता का मार्क दर्शन करते थे हर 15 दिनों के थे कि हमें किस प्रकार से अपने आपको और पूरे समाज को माश्रे को बचाना है वही यह जो हमारा व्यापारी वर्ग है जमू का उस मुश्किल हालात में भी जब सब कारोबार बन इंडरस्ट्री बन ट्रेड बन दुकान बन बाजार बन गली बन महला बन गाउं और शहर बन उस वकत भी हमारे जो व्यापारी वर्ग समाज आप सभी लोग जो बैठे हैं आप सब के प्रयास से हमने जम्मू के अंदर इस करोना को मार देने में काम्याबी हासिल की उसका सबसे बड़ा श्रे क्रेडिट आप सब को जाता है साथ यह उसी दोर में हमने नीरेज अनन जी को भी देखा कि कैसे दिन रात आप सब के स्रयोग से श्रीमा नीरेज जी सेवा कारियों में लगे थे वो चाहे राशन की डिस्रिब्यूशन हो वो चाहे उस वकत सेनिटाइजर्स और फेस मास्क की बात हो मेडिसन सप्लाई की बात हो जो जो भी जरूरत पड़ती थी हर कदम पर इन्होंने देश और समाज के साथ अपने साथी सायोगियों से कदम से कदम मिला कर चले और इतना ही नहीं कि जा प्रधान मंत्री जी ने पी-एंड केर्स फंडा का अकाउंट खोला और उस में भी पी-एंड केश में भी आप सब के से स्रीमार नीरज अनन्द जी ने अतुलन ये काम किया परशणशन ये ये काम किया जिसके लिए मैं उनको और आप सब को बहुत 10 adapt आज साथियों हम सब जानते हैं कि जो आप सब लोग यहां बैठे हैं वो चाहिए प्रजा परिश्द का दोर था भारतिय जनसंग का दोर था या आज भारतिय जनत्ता पाटी का दोर है आप सबने आपके परिजनों में आपके पूरवजू ने जेश का तिरंगा जंडा जमू में भुलंद रखा है और उसमें सबसे बड़ा योगदान आपका और आपके परिवार के लोगों का है यहां बैठे अधिकांश लोगों को मैं जानता हूं कोई संगर की शाखा में काम करते करते आगे बढ़े कोई जनसंग और प्रजा परिश्द के काल से जिनके घरूं के अंदर प्रचारकूं का अना जाना रहता होगा और हमेशा देश की समाज की चिंता करने वाला यह जम्मू का व्यापारी वर्ग जब भी खड़ा हुआ जब भी कहीं कोई मुसीबत आई जब भी कहीं कोई परिशानी दिक्त तकलीव आई हमेशा एक फौजी की तरह एक सिपाही की तरह खड़ा हुआ और उन्होंने हमेशा देश के तिरंगे जंडे को भुलंद रखा यही पैचान जम्मू के ट्रेडर्स की है व्यवसाई की उसने आपने दुख तकलीवें कश्ट जेले होगे उनको बहुत सरकारी तंत्र में जो administratively उस वकत की सरकारूने बड़ा दबाया होगा कश्ट पूरन तरीके से रखा होगा लेकिन देश भग समार जिनके खून में या जिनके डियने में तिरंगा जंडा बसता है वो कभी जुके नहीं उन्होंने यह नहीं देखा कि हमारे पर उन्होंने भुलंद किया और इसी परंपरा को आज भी हमारे ट्रेडर्स जितनी भजार असोसियेशन्स फेडरेशन्स इंडरस्ट्रीज के लोग जितने भी हमारा व्यापारी वर्ग है उस परंपरा को बहुत मजबूती से आगे बढ़ा रहा है जैसे अशोग जी ने कहा पार्टी के कार्याले में जो कि आपका घर है आपके आने से हमारी भी होसला अबजाई हुई हमारा मनोबल भी बढ़ता है जब भी हम काम करते हैं हमें विश्वास रहता है यह वर्ग समाज का वह वर्ग है समाज को जहां कहीं भी जुरूरत पड़ेगी कभी कभी कदम और इसी परंपरा को बाखुबी हमारे साथियों निभाया साथियो आज आप देख रहें पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर चारों दिशाओं में भारतिय जनता पार्टी का जबर्दस प्रभाव वो भारतिय जनता पार्टी जो स्वर्गिये पंडित प्रेमना डोगरा जी महराजा हरी सिंग बहादूर जी या बाद में शामा प्रसाद मुकर जी साहब अटल बिहारी वाजबाई साहब लाल किशन अडवानी जी जैसे हमारे महापुर्शों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रेरना दाई हमारे कारे करताओं ने नेताओं ने अपने खून पसीना लगा कर जिस भारतिय जनता पार्टी का पदा रोपण उस व्रिक्ष का किया वह आज वट व्रिक्ष बन चुका है ना केवल पूरे देश में बलकि पूरी द्युploy आज भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सब से बड़ी प्रिटिकल पार्टी बन के उबरी जिसके 20 करोर क आसपास जिसके मेंबर्स हैं बाज़ाबता जिनकी मेंबर्शिप हैं हमारे आफिसिस के अंदर और जम्मू कश्मीर के अंदर भी 15 लाक से उपर जिस राजनितिक दल के मेंबर हैं वो भारतिय जनेता पार्टी है वो बीज जो हमारे पूरहुजू ने लगाया था आज वो कि ना केवल इस जम्मू संभाग बलकि कश्वीर घाटी में भी आज भारतिय जनेता पार्टी का कमल का फूल खिला है एक जमाना होता था यह जम्मू शहर ही भारतिय जनेता पार्टी होती थी जम्मू शहर से बाहर निकलते थे भारतिय जनेता पार्टी का बहुत कम आधार होता था है आज जम्मू संभाग के गाउं काव में आप जाएंगे आपको हर घर के उपर भारतीय जनत्य पार्टि का जंड़ा मिलेगा ये हमारे पूर्वज्युं की दे Du Are जो हमारे आपके पूर्वज थे जिनुने भारतिये जनत्ता पार्टी जनसंग प्रजा परशिद के जंडे को बुलंद किया यह उनकी देन है यह उनके खून-पसीने का परिणाम है कि आज भारतिये जनत्ता पार्टी पूरे जम्मु कश्मीर में सबसे ताकत्वर पॉलिटि लदाक भी हमारे साथ था जम्मु पुच की सीट हो उदंपूर कठुवा डोडा की सीट हो या लदाक की सीट हो पहले से डबल मारजनूं के साथ भारतिये जनत्ता पार्टी की यह सीट है आप सब के सहयोग से जनता के सहयोग से हमने जीत है पंचाइतूं के चुनाव में भ सबसे ज़ादा जो उमीदवार जीत के आए जम्मू कश्मीर में वो भारत ये दिनता पार्टी के और आप देखो जो अर्बन लोकल बाडीज है शेहरी निकाही चुना चाहे मुनिसिपल कार्पॉरेशन जम्मू हो मुनिसिपल कांसल्स हो या हमारी मुनिसिपल कमेटियां हो जम्मू रिजन में 37 में से आउट अव 37 भारतिय जनता पार्टी 32 में भारतिय जनता पार्टी की जम्मू संभाग में अपनी कमेटियां है सरकार और उसी प्रकार आप देखेंगे कश्मीर घाटी में एक जमाना होता था हम नारा लगाते थे जिस कश्मीर को खून से सीचा वो कश्मीर हमारा है जो कश्मीर हमारा है वो सारे का सारा है हमारे पूरवजनारा लगाते थे लेकिन कश्मीर में भारतिये जनता पार्टी का कोई बहुत अधिक आधार नहीं होता लेकिन आज आप देखो भारतिये जनता पार्टी के कमल के इस निशान के उपर जीते हुए ह हमारे मिमबर हैं कि 52 सर पंचेष हैं कि इतना ही नहीं पिछले दिनूं आपने देखा होगा जब अमिटिशासाद साथ की रैली ही ऑच चाहे रजोरी पुठ्छ के अंदर हुई है जो रजोरी में हुई या नर्थ कश्मीर उत्तरी कश्मीर के मुला माभी कि रजोरी पुंकर की रैली में जो रजोरी में वूई उसमें सरम रजोरी और पुंकर लोग थे सुंदर्वानी से लेकेश तक और वही जो बारमुला के अंदर रैली हुई उस रैली में सिरो बारमुला बांडीपूरा और कुपवारा डिस्टर के लोग थे रिकार्ड तोड़ लो अमिद्शा साब की रैलियों में आई एक लाक से उपर संख्या रजोरी के अंदर थी तो साथ सत्तर हजार लोग बारमुला के अंदर अमिद्शा साब को सुनने के लिए और फिर उसका परिणाम हुआ इन रैलियों का परिणाम हमको देखने को मिला बहुत जल्दी मुझे उमीद थी थोड़ा महीने दो महीने लगेंगे लेकिन बड़ा जल्दी परिवर्तन देखने को मिला वो लोग जो कहते थे कि जम्मू के ढ़ाई डिस्टक है आपने ढ़ाई डिस्टक लेलो ओ भी जम्मू आणी आणी ये डोगरी चाहिकल सभीचा करें तो साथ अपने लखो अपने कोल लेकर आज में दिखिया पड़का कड़ी ये डोगरी चुपाशन करा दिया आई सीर नगरा बोला दिया जम्मू को लोनी बढ़ी मैं क्या भाब बड़ी चैनता हुए ये याज बड़ी भेगर लगी दिए एर आमद्शाद यां रैलिये दा प्रभ असेम्ब्री दे लक्षन ओने भारतिये जन्ता पार्टी ने मिशन लाता है पंजाब प्लस सीटां नब्वे सीटां नब्वे चाब सरकार बनाने यसे 46 सीटां चाहिए और बीजेबी ने नारा लाए उड़िया कि आसे इस बार पंजा लेनी हैं असे नारा लाया अब की बा पचास के पार शारे अस्ते हैं जादू दो साल पहले कारेकार नीदी का अपनी बीजेबी बैठे के असे नारा लाए उड़िया अब की बार पचास पार मते सारे मेरे साथी में पुछा दे हैं इपंजाब पार की उने लेकिन आज जिस चली जाइनिंगा आदियां आज नी आज इनने साथी सारे भारतिये जंता पार्टी शामलों आई बिपक्षी पार्टी इने बड़े-बड़े सूर में सब बीजे पीदे चंडे लई ये मोधी सरकार जयाजयकार अज चला दिया और आज आम जन मानस आम लों की एक गलाद नहीं वही इतने बीजे पीदी सरकार बनी है मेरे साथ यह जकीन जिल्यात तुसें सारे दा शीरवार तुसें सारे भारतिये जंता पार्टी चो पहले अपना प्यार और अपना शीरवार बीजे भी दिता अगे भी दोड़ा शीरवार इस सचाली बनिया रोना चाहिदा और ना केवल शीरवार असे सारे मिलिए बड़े पैमाने उपर कम करना और मैं तुसे यकीन देना कि जिस्ट किसंदी आवाज ग्राएं पिंडें शैरें क्या इंदू मुसल्मान सिख असाई सारे जमूदे डोगरे किश्मीरी गुजर बकरवाल पाड़ी चारों तरफ आज भारती जन्ता पाड़ी दा जबरदस्त प मसले आलोई इते जमू कश्मीरी इचर दिखो एस सारे जड़े साथियों इते कड़े कड़े कनून लाजे है तुसे गराएं जमीन नहीं लई सकते हैं कि अगरे कनून है शैर दे रोने आले और उद्ध लिखे दाहा माजन खत्री अगरवाल एजनाव ग्राएं जमीन नहीं लई सकते हैं एक ड़े कनून है जना बाग लांदे हैं सेवे दे उत्थे कनून इच लिखे दाहा एक्ट एस सिरफ एजमूच बाग नहीं लगी सकते कि मंडिया नहीं बड़ी से दियां इस किसम दे काम है अज सातियों बेस्ट पाकिस्तानी रिफूजी सतर साल सतर साल जमू कश्मीर रोंदे है उन्हें बोट पाने दा अधिकार नहीं और एड़े नेता गलक दे हिमर राइट का बाइलेशन हो रहा है गुर्खा समाज बालमी की समाज सारियां माता पेहना महिला बरग उन्हें अधिकार नहीं गुजर बकरवाले की आक नहीं पाड़ी मुसल्मान पर आप एन OVC केटेगरी चांदा है इनने दे उन्दे कले कटे आज मोधी सरकार सार यंदा पला करा दिया आज दिखो कि नी डिवल्मेंट हो आदिया एक्स्प्रेस आइवे आइवे आइवेस रेलवे टनल्स रिंगरोडा जम्मू इंडिया पहला शाहर है जि सार बड़े इंस्ट्रिचूट इंडिया चो कुसर शेर इस रही है एक जाड़ा जम्मू है जिदे चे एस सारी चीजा मजूद है एजड़े तभी नदी आर्टीफिशल लेक एदा पैसा भी मंजूर हो हिया आज दिखो जम्मू किसां चमकरा शामी इनने पुलेरा बंदा अलंग दे तरंगे बने देंदर माता बावे आली दे दरवार जाओ लाइट एंड साउंड शोच चला देन पार्केंच रोणका लगी दिया आज मुवार्कमंडी जाओ शाड़े जमूदी है रूखुश यंदिया वह क्या चांदार चीजा मुणियां साथियो आज माता ब किरवाट काने एक भारतिय जन्था पार्टी और मौदी सरकार दी देना एंढ़ी इस सरकार देश इतना लएँ कं म करने हाली सरकार आज नाकेवल इंडिया पूरी दुनियह चाज अंद स्थान दे लोगे लोग स्रूटु मारी यह पेश कर दर न ईंधिस साथ मोधीश्प कम कर सक्केल हार ब्रब्यक्तिक ने इंसाफ और देडिक सबस्का साथ सबस्तां सबका विशौस और नर्यार सबका विश्वास in और जरूरी मकी संक्याय साड़े केने साड़े सिख पर आप एठेदल मोधी साव ने जड़े कम मरमोर सिंग साव भी देशने प्राइम मिनिश्टर है लेकिन गुरु गोविन सिंग्ग जी महराज जी दे जड़े सावजादे है चार जिनने कुर्वानियां दीतियां देश शस्ते शही गोई ये छोटे छोटे बालक ओ जड़े गुरु गोविन सिंग्ग सावदे चार साइबजादे मांग उठती ही के बाल दिवस बचे न दिवस कोई ऐसे तेज तरार बचे न रखो जेड़े प्रेर न देन पचेएगी ते इते रखे दहा बाल दिवस के सना तुसे लेकर मोदी साल में आख्या नहीं 25 दिसंबर उन्हें आख्या 24 दिसंबर ये जड़ा दिन है ये बीर बाल दिवस गुरु गोविन सिंग्ग जी माराज जी दे सावजादें दे नांते कि कोई नहीं कर सक्या करतारपूर कारीडर दिखो आज कितनिया ऐसे कम मोदी सावस इस बाला मोदी सावर करादन इससरकार रहें भारत माता थी सरकार रहें देश्मक्ट इस यह एद्वस्ते आव अस इस पाठी दे कार्मा की और मजबूत कर्चा और जड़ा नारा मिशन पंजाब पलस देश वी मोदी सरकार और नमदर कश्मीर वीची मोदी सरकार बहुत दल्यवाद अदल्य प्रदेशे से रविंदराना जी अब मेरा इंडस्ट्री एंड ट्रेडर सेल के हमारे कनुवीनर बड़वाई शामनगाने से नुवेद लाकी मौन चपे आएं आप सभी महनुभाविका दल्यवाद करें अदल्य शामनगा जी भारत माता की आज जिस इसाफ से जैनिंग हुई है तो मेरे को मयानी आ रहा कि सभी मुफी बात के बोनेगे भारत माता की भारत माता की बारती है जंतापार्टी मंच पे बिराजमान श्री रविंदर राना जी पार्टी के अदक्ष श्री अशोकोल जी महमंत्री जी और हमारे श्री कविंदर गुपता जी नेरी जनाम्त जी और मेरे भाई गुपता साब सामने बैठे हुए महान बभूतिया को जम्मू की जो शान है जम्मू की जो जान है हमारे निरंदर भाई मोदी इक ही बात कहते हैं सब का साथ और यह कहते हैं प्रद्धानमत्री के नाते हुए कि आप लोगों का प्रयास अंप लोगों कि वजह से हमारी बारती जंदा-पार्डी जो है वो आज मि बहुंदियों पे है उन्होंने कभी भी अपना नाम नीन लोय कि इतनी हस्ती होते हुए भी उन्हों उन्होंने एकी बात कही कि ये कुंए परिवार PARTY नहीं है ये आप लोगों की जंटा की PARTY है जंटा की PARTY है हर एक आदमी की PARTY है जो देश में रहता है उसकी PARTY है अगर आपकी PARTI है तो आपने अपने ही PARTY से PYAR करना है अपनी ही PARTY को आगे ले की नारा था कि पुचास के पार अधक जी मैं आज आपको मैं प्रैक्टिकली मार्केट में रहता हूं तो जो लोगों की अवाज है वो पुचास के बहुत दूर आगे चले गई है तो हर आदमी मैं एक दफा मेंडर चला गया तीन-चार मिन्ने की बात है तो मेरे यहां पर संद्धादा प्राटि हो इस तरह का आए लोगों के मन में विश्वास है भरतिय जन्दह पा प्रकी तबशेश्पास करती है निरदल माय मॉद्धी के वह पर वश्पास करती है आज नेरजी आ ंप तो भी ये पी में पहले ही थे मैं आज मुबार्गभात देता हूं आपक क्योंकि जो आपके काम जो आपका तोर तरीका था वो पूरा भारती जंदा पार्टी के साथ था और हर रोज आप यही गुन गहते दें कि बीजेपी को कैसे आगे ले जाना है बीजेपी को आगे कैसे बढ़ाना है बड़ी खुशी की बात है कि आज अफिशली आपने इतनी अपनी महाजिन ब्रादरी अपने बेपारियों के साथ अपने पूरी कम्यूनिटी के साथ आपने जाइन किया बहुत-बहुत मवारख आपको और इसी के साथ साथ आपने सभी को सुना मंगर अभी आपका कोई बड़ा बेसबरी से इंतियार कर रहा है तो इसलिए आप से सब्सक्राइब कुछ और भी आपका इंतियार कर रहा है बड़ी बेसबरी से सभी उनसर मिलके जाएं धन्यवाद बहुत-बहुत शुक्री है